नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 36 इयर्स है। और इस पाम को देखें तो क्या क्या प्लस माइनस है, क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, वो सारी चीज़ों का हम डिस्कस करेंगे। ये रेखा सीधी चल रही है। जब इस तरह की रेखा होती है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है वो ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पाम थोड़ा सा रेक्टेंगल और स्क्वायरिश दोनों है, तो अच्छे सेल्स पर्सन भी होते हैं और मेहनती भी भरपूर होते हैं ये लोग। अंगूठा फर्स्ट फैलेंज दिख नहीं रहा है पर सेकंड फैलेंज अच्छा है, तो लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बात अच्छी तरह से रख पाते होंगे। इनके जितने भी बड़े फोटो आए फुल पाम में, ये दोनों उंगलियां जॉइंट पाई, तो ऐसे लोगों को अपनी संपत्ति का प्रदर्शन करना अच्छा नहीं लगता। और थोड़ी सी नुकीली ज़्यादा है तो व्यक्ति में उतावलापन ज़्यादा रहता है। सूर्य की उंगली बड़ी है तो व्यक्ति में हिम्मती स्वभाव रहता है और जीवन का आनंद लेने वाले होते हैं। प्लस माइनस भी हो जीवन में तो भी आनंद लेते हैं। अब जब इस तरह का फोटोग्राफ आता है तो इसमें पता नहीं चलता ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही। बहुत बार पीछे की तरफ रहती है तो हमें ऐसा लगता है कि ये उंगली पहुंच नहीं रही है। अगर पहुंच रही होगी तो डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में एक्सपर्ट होंगे। और अगर ये उंगली पहुंच नहीं रही होंगी तो ये सारी चीज़ों में आप कमज़ोर रहेंगे। अब आपके क्लोजअप पर चलते हैं। बुध पर्वत पर बहुत सारी लाइनें, एक, दो, तीन और ये चार। जब ये लाइनें होती है तो व्यक्ति की वाणी अच्छी होती है, बिजनेस सेंस अच्छा होता है, सेवाभावी होते हैं, सुंदरता भी देती है ये लाइनें। तो इतना सारा एडवांटेज इनको प्राप्त होगा। एक इनके हाथ पर यश वाली साइन भी है जो मैं क्लोजअप में आपको दिखाऊंगा। ऐसे लोगों को यश भी अच्छा प्राप्त होता है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल, बिजनेसमैन जो व्यक्ति होता है, अगर कहीं दूर में भी, गली में भी आपकी दुकान है या गली में भी आपकी फैक्ट्री है या ऑफिस है, तो लोग ढूंढ कर आएंगे। इस तरह का एडवांटेज व्यक्ति को प्राप्त होता है जब यश साइन होती है। तो ये भी एक एडवांटेज है। एक लाइन हृदय रेखा से ऐसे निकल रही है, ये जनरली इंपोर्ट एक्सपोर्टरों के हाथ में पाई जाती है। अब यहाँ पर एक स्टार भी दिख रहा है, मैं जब क्लोजअप पर आऊँगा तब इसके बारे में आपको बताऊंगा। इस फोटोग्राफ में तो इतनी अच्छी तरह से नहीं दिख रहा है, पर क्लोजअप में बहुत स्पष्टता से दिख रहा है। यहाँ मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी है, तो व्यक्ति एक से अधिक प्रॉपर्टी खरीदता है या निर्माण करता है। ये स्क्वायर कंप्लीट होगा तो व्यक्ति का फैला हुआ कामकाज इंटरनेशनल लेवल का होता है और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह रहने वाला व्यक्ति होता है। आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में बहुत ज़्यादा धन होगा, बहुत ज़्यादा कमाते होंगे, इस तरह की एक मानसिकता बनती है।
और इंटरनेशनल लेवल का काम होता है। और ये ये भी स्क्वायर हम क्लोजअप में अच्छी तरह से देखने की कोशिश करेंगे। यहाँ विद्या रेखा बनी है, ये व्यक्ति को बेसिक नॉलेज दिलाती है और बेसिक नॉलेज के कारण व्यक्ति उन्नति भी करता है। सेकंड चीज, लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं और जितनी उम्र बढ़ेगी जैसे जैसे वैसे वैसे ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। शनि पर्वत पर देखें तो इनकी सारी लाइनें कहीं ना कहीं विदेश की ओर यानी सूर्य पर्वत की ओर झुक रही है, तो विदेश से धन प्राप्ति के योग इनके जीवन में अच्छे खासे। और जहां तक मुझे याद है इनके साथ जो कम्युनिकेशन हुआ था, इनका इस तरह का प्रोडक्ट भी है जो ये एक्सपोर्ट करते भी होंगे, ऐसा मुझे याद है। पर ये इस तरह जब सन माउंट की ओर जाती है तो दो तरह का ही चीज़ें होती है, या तो व्यक्ति का विदेश से धन प्राप्ति का योग बनता है, या व्यक्ति आया जैसा काम, किसी का जॉब वर्क कर लिया या किसी के प्रोडक्ट को सेल कर दिया, किसी और के प्रोडक्ट के लिए सेवा दी, इस तरह का कार्य दो में से कोई ना कोई एक कार्य करता है व्यक्ति। यहाँ पर एक रेखा जुपिटर की ओर जा रही है, ये व्यक्ति को चार लाभ देती है, पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला, और जॉब भी करे तो बड़े स्तर पर पहुंचता है और खुद का भी काम करे तो बड़े स्तर का करता है। और कंटिन्यू रेखाएं बनी है तो बुढ़ापे तक इनकम आती रहेगी इनके पास। जुपिटर माउंट पर देखें तो एक लाइन, दो, तीन, चार और एक कंटिन्यू चलने वाली रेखा है। अब ये रेखा का फायदा क्या, हॉरिजॉन्टल रेखा है, व्यक्ति को मल्टीपल इनकम देती है। palmistry एस्ट्रोलॉजी में इनका ध्यान जाता है, इस तरह के जो मिस्ट्री साइंस होते हैं। जरूरी नहीं कि palmistry या एस्ट्रोलॉजी में जाएगा, हो सकता है कोई टैरो में भी जाता है, किसी का और कोई शास्त्र हो जैसे अंक शास्त्र है उसमें जाएगा, कोई ना कोई अलग-अलग शास्त्रों में ध्यान जा सकता है, पर इंटरेस्ट जरूर जाता है। सेवाभावी होते हैं और धार्मिकता भी इनमें देती है ये लाइनें। और ये लाइन जब कंटिन्यू होती है आपके हाथ में तो व्यक्ति को तकलीफ भी आए तो स्टैंड बाय रहता है, कितनी भी तकलीफ आए स्टैंड बाय जरूर रहता है। और ये स्क्वायर कंप्लीट होता होगा तो व्यक्ति 32 साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी खरीदता है और 36 साल में अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है और बोलने के कार्य में व्यक्ति मास्टरी पाता है।
अंदरूनी मंगल व्यवस्थित है तो शरीर की ऊर्जा व्यवस्थित रहेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं ऊर्जा में। हाँ, छोड़ थोड़ी सी लाइनें हैं जो थोड़ा सा चिंतित स्वभाव देती है, पर इनको राहु रेखा भी काट रही है, तो ये बेसिक चीज़ है, इतना चिंतित रहता है व्यक्ति। बाहरी मंगल एक व्यवस्थित बाहरी मंगल है, बहुत ज़्यादा उभार वाला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा दबा भी नहीं है। तो किसी से तो एनर्जी के साथ मिलेंगे, किसी के साथ थोड़ा सा सोच के मिलने जैसा है कि नहीं, इस तरह से आगे बढ़ने वाला मानसिकता होगा, पर इतना दबा हुआ भी नहीं है, तो ये एक एडवांटेज है। चंद्र पर्वत पर बहुत सारी साइन है। पहले तो ये ट्रायंगल, ये जब ट्रायंगल होता है तो व्यक्ति का दो तरह का गुणधर्म होता है, या तो व्यक्ति कवि होता है, गीतकार होता है, या विदेश से धन प्राप्ति का योग बनता है, यानी विदेश से धन प्राप्त करता है। बहुत सारी ट्रैवल लाइन है आपके जीवन में, तो ट्रैवलिंग भरपूर रहेगी और सिक्स सेंस भी पावरफुल होता है ऐसे लोगों का। और ये स्क्वायर कंप्लीट होगा तो व्यक्ति सच्चाई पसंद इंसान होता है, उसे झूठ पसंद नहीं आता। और चंद्र पर्वत आपका ट्रिमेंडस अच्छा है, व्यक्ति का विदेश से संबंध आता ही है। सेकंड चीज, पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं भाती है, अच्छे परचेसर होते हैं, रिफाइंड सोच होती है, नया नया कार्य करने का शौक रहता है। तो ये सारा एडवांटेज आपके जीवन में है। और आपकी जो जीवन रेखा है वो एक्चुअल में चंद्र पर्वत की ओर जा रही है। आपको अगर भविष्य में विदेश में जाना हो, सेटल होना हो, तो भी आपके लिए आसान है, कोई हार्ड नहीं है आपके लिए। और दूसरा एडवांटेज, आपके हाथ में बहुत अच्छा मनी ट्रायंगल बना हुआ है, जो हम क्लोजअप में देखेंगे, यहाँ से ओपन तो नहीं, इतना बड़ा मनी ट्रायंगल हो तो व्यक्ति के जीवन में इनकम के अच्छे खासे सोर्स क्रिएट होते हैं, अच्छे खासे, और इसके कारण धन भी अच्छा खासा संग्रह करता है। हाँ, ओपन रहा तो खर्च का पैमाना रहेगा, उसे क्लोजअप में हम देखने की कोशिश करेंगे। अब सन लाइनें भी आपको ऐसा नहीं है कि सन लाइन नहीं है, पर टुकड़ों टुकड़ों में चल रही है और कहीं ऐसे निकल के जा रही है, कहीं ऐसे जा रही है, ये कट भी लग रहे हैं, इसको भी हम देखेंगे कहाँ कहाँ पर कट लग रहे हैं। और एक शुक्र पर्वत को देखे, माइंड लाइन पर आएंगे तब उसका डिस्कस करेंगे। शुक्र पर्वत भी अच्छा है, व्यवस्थित है, व्यक्ति व्यवस्थित रहता है, अच्छी तरह रहता है, कपड़े अच्छे पहनता है, खुद का प्रेजेंटेशन अच्छा होता है, का पैसा कमाने का शौक भी रहता है, पैसा खर्च करने का भी शौक रहता है। तो ये सारा एडवांटेज इनके हाथ में है। अब माइंड लाइन को देखें तो एक रेखा जो यहाँ से चलकर नीचे जा रही है, ये व्यक्ति को गुस्सा दिलाती है, और इस तरह से माइंड लाइन घूमती है तो ये थोड़े से भावुक भी होते हैं, और जुपिटर को टच कर रही है तो भरोसे लायक इंसान भी बनाती है। हाँ, जवानी के दिनों में प्यार का प्रदर्शन करना भी इनको पसंद आता होगा।
और हृदय रेखा थोड़ी सी डार्क है तो थोड़ी सी झंझटें भी जीवन में रहती होगी। और यहाँ पर फ्लट लाइन भी है तो ये व्यक्ति को दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और एक एक आध लाइन नीचे भी चल रही है तो ऐसे लोग माँ बाप की सेवा करने वाले लोग भी होते हैं। अब माइंड लाइन को देखें तो अंदरूनी मंगल से शुरुआत हो रही है तो व्यक्ति प्लान बहुत बनाता है और ज़्यादातर प्लान कागजों पे रहते हैं, इम्प्लीमेंट नहीं होते। और यहाँ पर एक प्रेशर लाइन बनी हुई है, ये उम्र लगभग बत्तीस से लेकर चौंतीस तक जीवन में कोई ना कोई प्रेशर बना रहा होगा इसके कारण। और ये माइंड लाइन सीधी चल रही है और थोड़ी सी यहाँ पर वेवी भी हो रही है, तो ये कहीं ना कहीं मानसिकता में तकलीफ देती है जब माइंड लाइन थोड़ी सी भी वेवी बनी। और कहीं ना कहीं कभी ना कभी आर्थिक नुकसान जाने के चांस होते हैं। जैसे अभी यहाँ पर उठाव होगा, चाहे उठाव हो या ऐसा दबाव, तो लगभग बावन के आसपास या पचपन के आसपास हो सकता है आपको कोई आर्थिक नुकसान भी जाए, क्योंकि वेवी माइंड लाइन है और ये चलकर ऐसे जा रही है और यहाँ फोर्क भी बन रहा है। तो ऐसे लोग निर्णय शक्ति बहुत शार्प होती है, बहुत फास्ट निर्णय लेने वाले होते हैं। अब जीवन रेखा पर देखें तो जीवन रेखा और धन रेखा के लिए हम इनके क्लोजअप का सहारा लेते जो काफ़ी क्लीन है। जीवन रेखा पर बाद में आते, पहले इनके सन माउंट पर ये स्टार देखते। अगर ये क्लोजअप नहीं आया होता तो ये स्टार दिखता भी नहीं। थोड़ा सा एकदम क्लियर स्टार नहीं है पर स्टार जरूर है। तो ये व्यक्ति को यश भी दिलाता है और साथ साथ में पैसा भी दिलाता है, यानी मान सम्मान प्लस फेम प्लस पैसा, ये दोनों चीजें ये स्टार दिलाता है। और ये स्क्वायर मुझे कंप्लीट ही लग रहा है। तो ये इंटरनेशनल लेवल तक का काम व्यक्ति जीवन में करता है जब इस तरह का स्क्वायर हो तो। अब जीवन रेखा पर आते हैं। जीवन रेखा पर एक उम्र लगभग तेईस के आसपास एक राहु रेखा ने काटा। इस पीरियड में कोई ना कोई तकलीफ आई होगी। एक रेखा अट्ठाईस के आसपास भी काट रही है, इस पीरियड में भी कोई ना कोई तकलीफ इनको जीवन में आई होगी। एक थर्टी टू के आसपास काट रही है, इस पीरियड में भी कोई ना कोई तकलीफ का सामना किया होगा। उसके बाद थर्टी सिक्स के आसपास एक राहु रेखा है, इस पीरियड में भी कोई ना कोई तकलीफ आई होगी। यहाँ पर लगभग ये यात्रा पर जाएंगे थर्टी एट के आसपास, उसके बाद 40 के आसपास एक राहु रेखा काट रही है, यहाँ पर भी तकलीफ सामना करेंगे। एक छोटी सी हल्की सी रेखा 42 के आसपास भी है और एक 45 के आसपास राहु रेखा है, एक छोटी सी 47 के आसपास भी है और एक 57 का ऑफशूट है और यहाँ पर नीचे लाइन जा रही है तो कोई ना कोई नियर एंड डियरर की भी डेथ शो हो रही है। और एक यहाँ पर भी दो जगह पर भी नीचे लाइनें जा रही है, यहाँ पर भी नियर एंड डियरर की डेथ होगी। जैसे अगर हम शुरुआत से ही गिने तो ये तेईस, अट्ठाईस, बत्तीस, छत्तीस, थर्टी एट, फोर्टी और ये फोर्टी टू के आसपास कोई नियर एंड डियरर की डेथ दिख रही है। और उसके पाँच साल के बाद और एक पाँच छः साल के बाद और ये फिफ्टी सेवन के आसपास और एक ऑफशूट भी है, यहाँ पर भी ऑफशूट है। और ये पीरियड होगा लगभग आपके जीवन का फोर्टी वन के आसपास भी एक ऑफशूट है, तो ये अब बेनिफिट भी कोई ना कोई दिलाएगा आपको। और जीवन रेखा पूरी चंद्र पर्वत की ओर जा रही है। ऐसे लोग अपने जन्मस्थल से दूर अगर जाए तो ज़्यादा विकास करते देखा गया। अब इनकी fate line 36 तक काफ़ी स्मूथ चली। हाँ, उस पर एक कट लगभग उम्र 25 के आसपास आया होगा, एक कट 29 के आसपास, एक 32 के आसपास कट है और एक ये 36 के आसपास जो वर्तमान पीरियड चल रहा है इस पीरियड में ये कट शो हो रहा है। इसके बाद धन रेखा यहाँ पर घुमाव ले रही है, तो कोई ना कोई बिजनेस में बदलाव छोटा मोटा इन्होंने किया होगा। और यहाँ पर थोड़ी सी एक, एक आध साल इतनी अच्छी नहीं है और उसके बाद एक कट लग रहा है, ये उम्र लगभग 39 के आसपास कट लग रहा है, एक 42 के आसपास कट है, एक 50 के आसपास या 51 के आसपास कट है। ये इन्वेस्टमेंट लाइन है, 53, 54 के आसपास कोई इन्वेस्टमेंट कराएगी। अब आपकी धन रेखा को देखें तो उतार चढ़ाव भरपूर है, कहीं ना कहीं नाड़ी का रेखा बाहर निकल रही है और बहुत बारीक धन रेखा है, तो सुबह से लेके रात तक आपको बिजी रखेगी, धागे जैसी रेखा है। तो ये पीरियड थोड़ा सा आपके लिए टफ रहेगा अप टू यहाँ तक, और ये पीरियड होगा लगभग उम्र का 40 या 41 तक। यहाँ पर इतनी चाहिए वैसी ग्रोथ आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं नाड़ी का रेखा बाहर निकल रही है आपके।
और उसके बाद भी धागे जैसी रेखा है तो एनर्जी ज़्यादा लगवाएगी। एक काम और चालू होगा आपका लगभग थर्टी एट के आसपास, थर्टी एट या थर्टी नाइन के आसपास चालू होगा और वो भी सूर्य पर्वत की ओर ही जा रहा है। और ये पीरियड में आपको इस काम के अंदर थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ेगा और ये पीरियड होगा लगभग फोर्टी सिक्स से लेकर फोर्टी नाइन तक। और उसके बाद ये इतनी दमदार है नहीं, आपको उतना सपोर्ट नहीं मिलेगा। अब आपकी सारी लाइनें पतली है तो वर्क तो बहुत कराएगी पर पैसा देगी जरूर। और हर जगह यहाँ पर भी देखे तो ये रेखा ने भी यहाँ आकर कहीं ना कहीं कट लग ही रहा है आपको। ये रेखा और यहाँ से निकलकर जॉइंट हो रही है, यहाँ पर ये कोई प्रॉब्लम नहीं, पर यहाँ पर भी रेखा पर कट दिखे तो इकतालीस के आसपास, यानी संघर्ष तो आपके जीवन में है ही है। ये जैसे रेखा यहाँ पर डिस्टर्ब हुई तो ये रेखा अच्छी है, इसके पास में भी एक रेखा है वो भी अच्छी है, यहाँ पर भी अच्छी रेखा है। तो उतार चढ़ाव चलते रहेंगे आपके जीवन में, पर मनी ट्रायंगल बहुत बड़ा होने के कारण आपको पैसा संग्रह होता रहेगा, ये भी खासियत रहेगी। काफ़ी बड़ा, पर हाथ का कलर इस फोटोग्राफ में किसी भी पाम में गुलाबीपन नहीं दिख रहा है, कहीं ना कहीं सफ़ेद या पीलापन शो हो रहा है, तो ये अच्छी बात नहीं है। कहीं ना कहीं हाथ गुलाबी होना चाहिए, ये कहीं ना कहीं आपके ग्रोथ को रोक रहा है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।